हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू सोल कडी, मैं आपकी होस्ट लीना आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुती मज़ेतार हेल्दी नूट्रिशियस स्नैक मैं अपने बच्चों के लिए हमेशा कुछ न कुछ नहीं रेसिपीस ट्राइ करते रहती हूँ उन में से ये एक रेसिपी है और जब बच्चों के लिए हम कुछ बनाते हैं तो हमें बहुती सोच कर सारी रेसिपीस बनानी पड़ती है जो डेलिशियस भी हो, हेल्दी भी हो और नूट्रिशियस भी है और इस ट्रीश को आप अपने बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हो कद्दू कस किया हुआ आलू इसे तुरंथ ही पैन में डाल दे नहीं तो बार रखने से वो काला पड़ सकता है अगर आप थोड़ी देर पहले प्रिपरेशन कर रहे हो तो कद्दू कस किया हुआ आलू थोड़ा पानी में रखिए और फिर बाद में पानी पुरी तरे से निकाल कर इसमें डाल दीजेगा अगर आप इसमें कौन भी डालना चाहे तो डाल सकते हो इन सब्सक्राइब को सिर्फ दो तीम मिनिट के लिए अच्छी तरह मिक्स करके पकाए फिर एक प्लेट पर निकाल कर इसे थंडा होने दे मैंने यहाँ पर पैन केक के बेस के लिए बाजरे के आटे का इस्तमाल किया है बाजरे का आटा सर्दियों में या फिर बारिश के मौसम में बहुती से हित्मन माना जाता है ये ग्लूटेन फ्री भी है इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर मिक्स कर लीजिए और इसमें हमने सूजी डाली है तो सूजी फूल जाती है पानी में तो थोड़े देर के लिए इसे धक्कन से धक कर दस मिनिट तक ऐसे ही रखे हमने इस तरीके से छोटे छोटे पैनकेक्स बनाने है और घैस का फ्लेम हमें मीडियम लोवर रखना है यहां पर मैंने क्यूट चीज का इस्तमाल किया है आप इसे अपके चॉइस के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो हेल्दी न्यूट्रिशियस चीजी बाजरा पैनकेक्स रेडी है इसे बच्चों के टिफिन में दे दीजिए या फिर शाम को स्नैक्स के लिए भी प्राइ कर सकते हों फ्रेंग्स इस रेसिपी को ज़रू ट्राइ कीजिए लेकिन जोल कड़ी को सब्सक्राइब करना प्लीज प्रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक तो जरूर बनता है प्लीज लाइक कीजिए और बेल बटन प्रेस कीजिए जिससे आपको मेरे नई रेसिपी के नोटिफिकेशन्स मिलते रहेंगे थेंक्यू बाए